Hey guys, आज मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी कुछ ब्यूटी टिप्स, Hair hacks जो बहुत ज़्यादा सिंपल है, बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली है, क्योंकि घर पे सब कुछ मिल जाता है और जब घर पे सब कुछ मिल जाता है उसको फॉलो करने में भी मज़ा आता है और नेचुरल भी है, no chemicals, no side effect. और जो लोग टीनेजर है, स्कूल गोइंग गर्ल है, वो लोग भी इजीली इसको फॉलो कर सकते हैं। पहले हम लोग इंटरनल ब्यूटी से ही शुरू करते हैं। तो मैं ग्लोइंग स्किन और Hair के लिए मैं जो चीज़ बना रही हूँ उसके लिए हमें चाहिए कैरेट चाहिए, थोड़ा सा बीट रूट और थोड़ा सा क्यूकम्बर और थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं बट थोड़ा सा ही अदरक चाहिए और आंवला चाहिए। आंवला बहुत ज़्यादा अच्छा होता है Hair के लिए। तो यहाँ पे आंवला को पूरा नहीं डालना है, थोड़ा सा कट करके डालना है ताकि अच्छे से मिक्सर ग्राइंडर में वो ग्राइंड हो जाए। ब्यूटी सीक्रेट ड्रिंक, ये ड्रिंक स्किन को बहुत अच्छे से ग्लो करता है internally. Beetroot oily skin, pimple, acne, pigmentation से फाइट करता है। ये जूस एंटीऑक्सीडेंट से पूरा भरपूर है, स्किन का हेल्थ को बहुत अच्छे से इम्प्रूव करता है। ये ब्लड सर्कुलेशन को बहुत अच्छे से प्यूरिफाई करता है, डिटॉक्स करता है, हमारे बॉडी से टॉक्सिन को रिमूव करता है। ये ड्रिंक सिर्फ स्किन के लिए नहीं, Hair के लिए भी बहुत अच्छा है। हेयर लॉस प्रिवेंट करने में भी हेल्प करता है, हेयर ग्रोथ होने में बहुत हेल्प करता है और Hair और स्किन बोथ दोनों का कंडीशन को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करता है। तो इसको आप लोग ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट hack facial hair और टैनिंग के लिए। फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए तो मैं फेशियल रेजर यूज़ करती हूँ मंथ में एक से दो बार। बाकी के टाइम पे मैं फेशियल हेयर रिमूव करने के लिए मास्क यूज़ करती हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही सिंपल है। सैंडलवुड पाउडर, थोड़ा सा बेसन, थोड़ा सा मिल्क और थोड़ा सा टर्मरिक अच्छे से एक पेस्ट बना लेना है। उसके बाद अच्छे से इसको फेस में लगाना है। टैन रिमूव करने में हेल्प करता है। टर्मरिक एक्सलेंट स्किन को ब्राइटनिंग इफेक्ट देता है। बेसन स्किन को बहुत अच्छे से डीपली क्लीन करते हैं, ब्राइट करता है। ये मास्क रेगुलर अप्लाई करने से Hair थिन होता है, उसके बाद धीरे धीरे Hair को रिड्यूस करने में हेल्प करता है, स्किन को सॉफ्ट करता है। फेशियल हेयर रिमूव के साथ साथ टैनिंग को भी रिमूव करता है। एक फेस मास्क से दो स्किन बेनिफिट मिलता है, तो ये hack ज़रूर ट्राई करना। इसको 10 से 15 मिनट रखना, ये ड्राई हो जाता है। उसके बाद हल्के हाथ से मसाज करके इसको वॉश कर लेना, स्किन बहुत ही सॉफ्ट और ग्लोइंग होता है। नेक्स्ट जो ऑलमोस्ट हम सब की प्रॉब्लम है, हेयर फॉल।
Busy lifestyle, sun exposure, pollution, junk food eating, hormonal problem, जिसकी वजह से हम सबको बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है, हेयर ग्रोथ नहीं होता है, ग्रे हेयर होता है। तो मैं लेके आई हूँ बहुत ही सिंपल सा हैक है और उसको बनाना भी उतना ही ईजी है। तो चलो उसको बनाते हैं। सो, ये हेयर टॉनिक को बनाने के लिए चाहिए तीन चीज़, कड़ी पत्ता, कलौंजी और चाहिए रोज़मेरी। रोज़मेरी इजीली मिल जाता है अमेज़न में और ऐसे ही दुकान में भी मिल जाता है। कलौंजी हमारे हेयर के लिए बहुत अच्छे हैं, रोज़मेरी भी अच्छे हैं और कड़ी पत्ता भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। इसको बनाने के लिए एक बर्तन ले लेंगे और आपको क्वांटिटी अपने हिसाब से बनाना है कि दस दिन के लिए बनाना है, पंद्रह दिन के लिए बनाना है। आप दस से पंद्रह दिन स्टोर कर सकते हो। एक कप पानी यहाँ पे ऐड करेंगे और एक कप पानी यहाँ पे हाफ कप जब तक नहीं हो जाएगा तब तक इसको बॉईल करना है। बॉईल जब हो जाएगा उसके बाद थोड़ा सा इसको ठंडा करने के लिए रख देना है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग टी ट्री एसेंस डालेंगे। टी ट्री एसेंस में यहाँ पे छः से सात ड्रॉप मैंने ऐड किया है। उसके बाद अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे तो रेडी हो गया है हमारे हेयर टॉनिक। इसको लगाने में जितना इजी है बनाने में भी इजी है और स्टोर भी आप इजीली कर सकते हो और बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली भी है। ये हेयर टॉनिक आप हफ्ते में तीन से चार दिन जब जब आप शैम्पू करोगे उसी दिन ही लगाना। ये पानी की तरह ही है, अच्छे से आपके स्कैल्प में अच्छे से स्प्रे कर लेना, उसके बाद थोड़ा सा मसाज करना और अच्छे से स्कैल्प में ही लगाना, उसके बाद फुल लेंथ पे लगाना, बट पहले स्कैल्प से ही शुरू करना। इससे आपका हेयर फॉल बहुत अच्छे से रिड्यूस हो जाएगा, हेयर ग्रोथ होगा। कड़ी पत्ता, कलौंजी और रोज़मेरी, ये तीन चीज़ हेयर के लिए बहुत अच्छे होते हैं। मेरी तो दादी भी ये यूज़ करती थी क्योंकि ये बरसों से यूज़ किया जाता है हर घर में। ये हेयर के लिए बहुत अच्छा होता है। एक घंटा रख के शैम्पू कर लेना। और ये जो स्प्रे बॉटल में मैंने बनाया था ये मेरा और दो बार हो जाएगा, मैंने एक बॉटल में मेरा तीन बार हो जाता है। ये हफ्ते में अगर तीन दिन में शैम्पू करती हूँ तो तीन भी यूज़ कर लेती हूँ। कोई भी पैराबेन फ्री शैम्पू और सल्फेट फ्री शैम्पू से ही आप शैम्पू करना, हेयर बहुत ज़्यादा आपका स्ट्रांग हो जाएगा, हेयर फॉल भी कंट्रोल हो जाएगा, शाइनी और सॉफ्ट हो जाएगा और आपका हेयर में बहुत अच्छे से एक बाउंसी लुक आएगा। तो ये हैक को ज़रूर ट्राई करना, बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। नेक्स्ट फेशियल रिलैक्सिंग मसाज, ये समर के लिए बेस्ट हैक है, इससे अच्छा हैक कोई हो ही नहीं सकता है। एक क्यूकम्बर को अब दो टुकड़ा कर लेना है, उसके बाद इसको डीप फ्रिज में रख दो।
जब तक ये थोड़ा सा फ्रोज़न हो जाएगा उसके बाद आप पूरा ऐसे ही हो जाएगा ये पत्थर के जैसा। उसके बाद इसको पूरा फेस में मसाज करना है। ये इतना ज़्यादा रिलैक्सिंग है गाइस, ये वीडियो देखने के बाद ज़रूर ट्राई करो। ये बहुत ही अच्छा आपको रिलैक्स कर देगा। ये ट्रीट करता है इंस्टेंट जो सनबर्न हो जाता है उसको ट्रीट करता है, आपके पफी आईज जो रिड्यूस इंस्टेंट करता है, रिजनरेट करता है आपके स्किन को, स्किन के पोर्स को टाइट करता है, आपके डार्क सर्कल्स जो रहता है उसको रिड्यूस करता है और बहुत अच्छे से आपको ब्लड सर्कुलेशन को हाई करता है। ये स्किन को इतना अच्छे से ग्लो भी करता है, बहुत अच्छा आपको इसका रिजल्ट मिलेगा, वो तुरंत मिलेगा एक बार यूज़ करते ही। और इसको आप रीयूज़ भी कर सकते हो, बहुत ज़्यादा वेस्टेज भी नहीं है। इसको रीयूज़ कैसे करना है, जैसे आपने पहले उसको अच्छे से मसाज कर लिया, आपका पूरा हो गया है, उसके बाद ऊपर का जो लेयर है पतला सा एक लेयर कट कर लेना है जहां आपने यूज़ कर लिया। अब ये फिर से फ्रेश हो गया है, अब इसको फिर से फ्रिज में रख दो, आप फिर इसको रीयूज़ कर पाओगे। इंस्टेंट स्किन को काम करता है। और जो हम लोगों ने कट कर लिया था उसके आंखों के ऊपर लगा लेना है। कॉलेज से आके, स्कूल से आके या फिर ऑफिस से आने के बाद ये हैक ज़रूर ट्राई करना। इंस्टेंट टैन को रिमूव करता है, ब्राइट करता है, स्किन को हेल्दी भी रखता है। तो ये हैक ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। Next hack stretch mark. Stretch mark बहुत ज़्यादा नॉर्मल और कॉमन प्रॉब्लम है। Stretch mark weight gain, weight loss या फिर प्रेगनेंसी में हो जाता है। स्ट्रेच मार्क के वजह से बहुत कोई बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट नहीं फील करता है या फिर बहुत ज़्यादा डिमोटिवेशन फील होता है। तो इसके लिए जो हैक हम लोग यूज़ करेंगे कोकोनट ऑयल और आलमंड ऑयल। कोकोनट ऑयल और आलमंड ऑयल एक नेचुरल हीलर है जो स्किन को बहुत अच्छे से हील करता है स्ट्रेच मार्क के लिए। Green vegetable, vitamin C, antioxidant आपके डाइट में होना चाहिए। नेचुरली ये स्किन को इंटरनली हील करता है। और yoga, yoga से क्या कुछ नहीं होता है। स्ट्रेच मार्क के लिए कुछ yoga है जो मैं दिखा रही हूँ, ये आप घर पे कर सकते हो। yoga करने से फुल बॉडी का ब्लड सर्कुलेशन हाई होती है, उससे स्ट्रेच मार्क कोई भी मार्क को हील करने में हेल्प करता है। आप yoga करोगे तो आपका इलास्टिसिटीज बॉडी का टाइट रहता है, जिससे आपका जो स्कार है वो हील होने में एंड रिड्यूस होने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है नेचुरली। सो yoga किया करो एंड जब भी आप yoga करो थोड़ा सा वक्त लेके धीरे धीरे अपने आप को टाइम दो। उसके साथ साथ स्क्रबर करो अपने बॉडी पे। यहाँ पे मैं शुगर और कोकोनट ऑयल ऐड करके मैंने स्क्रबर बनाया है। तीन से चार दिन स्क्रबर किया करें, जहाँ जहाँ स्ट्रेच मार्क है वहाँ पे थोड़ा सा टाइम लेके किया करें, उससे हील अच्छे से होता है, स्मूथ होता है।
स्ट्रेस मार्क के लिए इफेक्टिव hack है, ज़रूर ट्राई करें। नेक्स्ट hack डार्क सर्कल्स। अभी के टाइम पे हम सबको थोड़ा बहुत डार्क सर्कल्स तो होता ही है, क्योंकि लैपटॉप के आगे काम करते हैं, इतना घंटों तक लैपटॉप यूज़ करते हैं, मोबाइल यूज़ करते हैं। जो hack है वो घर पे बहुत ही इजीली मिल जाता है, तो इसको बनाना भी और भी ज़्यादा इजी है, क्योंकि इसको बनाने के लिए आलू चाहिए जो क्यूब कर लिया है। उसके बाद इसको मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड करके इसका जूस निकाल लेना है। आलू का जूस में ब्राइटनिंग प्रॉपर्टी होता है जो स्किन को इवन करने में हेल्प करता है। इसमें थोड़ा सा मिल्क ऐड किया है, थोड़ा सा हनी ऐड किया है और यहाँ पे मैंने कॉफ़ी ऐड किया है। कॉफ़ी में कैफीन होता है जिसके वजह से डार्क सर्कल्स भी रिड्यूस होता है और पफीनेस भी रिड्यूस होता है। कॉटन को पैड को मैंने कट कर लिया है। उसके बाद इसको अच्छे से मैंने सोक कर लिया है जो भी जूस मैंने बनाया था। उसके बाद इसको फ्रिज में रख देना है एक से डेढ़ घंटा। उसके बाद इसको यूज़ करना है। इसको यूज़ करना इतना ज़्यादा रिलैक्सिंग है, बहुत अच्छा लगता है, मज़ा आ जाता है। समर के टाइम पे और ज़्यादा अच्छा लगता है। आप लोग करोगे तभी समझोगे कि अभी जो मैं फील कर रही हूँ मैं क्यों ये बता रही हूँ। Coffee, milk, honey, potato dark circles को रिमूव करता है, अंडर आई एरिया को ब्राइट करता है। इसको यूज़ करना बहुत ज़्यादा इजी है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा बना के फ्रिज में भी स्टोर करके आप यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आप प्लेन वाटर से इसको क्लीन करने के बाद कोई सा भी जो सीरम आप अंडर आई में यूज़ करते हो या फिर आई क्रीम भी आप यूज़ कर सकते हो, आपके अंडर आई भी ब्राइट हो जाएगा, डार्क सर्कल्स भी आपका रिमूव हो जाएगा। तो ये hack ज़रूर ट्राई करना।
सो गाइज, आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को LIKE कर देना। जो लोग मेरे चैनल पे न्यू हो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। हेल्दी रहो, अच्छे से रहो और खुश रहो। बाय। सबको बहुत सारा प्यार।